हरे हरे महादेव मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि N एवं M इस नाम के दोनों जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का आपसी जीवन कैसा होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि यह वीडियो आप दोनों के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण एवं उपयोगी है। लेकिन मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में ASTRO MANDIR को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे जय शनिदेव कमेंट कर दे एवं वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने। मित्रों, M नाम के जातक स्वभाव से अभिमानी एवं घमंडी होते हैं, लेकिन यदि N नाम के लोगों की बात करें तो N नाम के जातक अधिकार जताने वाले होते हैं एवं इसके अलावा इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा ईर्ष्यालु होते हैं। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों की जोड़ी बहुत ज़्यादा उत्तेजित होगी। मित्रों, आपको बता दें कि इस नाम के दोनों जातक एक दूसरे के प्रति बहुत ज़्यादा आकर्षित होते हैं, लेकिन आकर्षित होने के बाद इन दोनों का आपसी संबंध बहुत ज़्यादा कड़वा होता है। मित्रों, M नाम के जातक स्वभाव से बहुत ज़्यादा क्रोधी, बहुत ज़्यादा गुस्सा करने वाले होते हैं एवं इस कारण से इस नाम के दोनों जातक अपने दाम्पत्य जीवन में एक दूसरे को बर्दाश्त करने में बहुत ज़्यादा मुश्किल का सामना करते हैं। मित्रों, आपको बता दें कि इस नाम के दोनों जातक अपने दाम्पत्य जीवन में एक दूसरे के ऊपर अधिकार जमाने का प्रयास बहुत ज़्यादा करते हैं एवं इनके इस स्वभाव के कारण इन दोनों को अपने आपसी जीवन में तनाव का सामना बहुत ज़्यादा करना होता है। मित्रों, N नाम के जातक एवं M नाम के जातक, इन दोनों के गुण एवं अवगुण को मिलाकर यदि इनके दाम्पत्य जीवन, इनके वैवाहिक जीवन की बात करें तो इन दोनों का आपसी जीवन सामान्य रहेगा, न ज़्यादा मजबूत न ज़्यादा खराब। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे अपने इष्ट देवता का नाम कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद।